हpty ही गई झायज दियर शिजावाथे लीकुम ह tutaj ूप्न तर्ड लेक्ट्र व सेससे आज हम सेलेकटर्गों के बारे में देखते हैं हि की हम हिशच कैसे करते हैं मां हमारा वज् Courtney जो रहे हैं साथ करते हैं कोई नई चीजस नहीं है सेमिस्ट्रुक्चर एंडीमल का से शेकरते हैं अगजक्क्ति स्टर्टह मेक्शिवर आपके एक्सेटेंशन हमेशा सचैनल में च kleine अश्टीमल में करने जा रहे हैं ओके सेफ करते हैं say and start करते है एक है एक च्छुवण कर लेक से एक गए द्थे अच्छिवण ग्लोंग लिए एक करते हैं धिसिए लेक्टर्स दबल फ्लिक करते हैं जो में अभी बनाई है इस्टे मिन आप देख सकते हैं कि आपका है iheading cutting बन चुगा है आप यहडिंग तयार हो चुकिए है ठीक है स्टालिंग करते हैं देखते हैं कि हम selectors कैसे use कर सकते हैं आप elements से भी solveuses बना सकते हैं id से भी subtilegle बना सकते हैं class से भीester बना सकते हैं सब के बारे में देखते हैं πहले हम element देखते हैं wash1 make sure आपका selector wash1 हो गया ठिक है color सब्सक्राइब करेंगे वापस जाएंगे स्टाइल नीदिया हमने स्टाइल का टेक है एंड इस्टाइल क्लोज करेंगे ओके यहां हम देंगे एच वन स्लेक्टर बनाएंगे एच वन का एड प्रपर्टी और यहां देन वैल्यू गरते हैं अब रैड भी कर सकते हैं ग्रें ब्लू जो आप चाहते हैं ओके रिफ्लेश करते हैं आप देख सकते हैं कि यह अपकी हडिंग ग्रेंग ओ चुकिये ओके यह होता है हमारा अधिमेंट सेलेक्टर अभी आप जहां कहीं आप एच वन यूज करें में आटोमेटिकली वो गिरीन करता जाएगा आप पी से भी कर सकते हैं स्लेक्ट पी ओके पैराग्राफ दैन पैराग्राफ क्लोस अ देशिए जाए पैरा ओके स्टाइलिंग आते हैं सेम स्लेक्टर बनाते हैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर करते हैं ओके आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट अलाइन आपकी सेंटर हो चुकी है अगर आपने मोर देन वन प्रॉपर्टी यूज करनी है तो कलर भी आप और एंज दे सकते हैं ठीक है अभी आप जितने भी पी बनाएंगे तो यह आटोमेटिकली एड करता जाएगा स्टाइलिन के अंदर ओके लिश्ट आई होप आपको समझा गया होगा सेम स्ट्रक्टर रखते हैं क्लास को हम देखते हैं हम क्लास के जरीवी सेलेक्टर अपना बना सकते हैं क्लास है फार इंस्टन्स हेडिंग जब हम ऊपर जाते हैं स्टाइल में एंड क्लास हमेशा डॉट से कॉल होता है ओके आप जैसे चाहें टाइम बचाने के लिए मैंने कॉपी पेस्ट करने जाता हैं क्लार ऑल एफ जो मेरा फेवरेट है आएंगे वापस तो आप देख सकते हैंगे और आपका कलर हो चुका है या कर देते हैं अच्छी तना देखा ही देगा आपको आप क्लास से भी सलेक्टर बना सकते हैं ओके दॉट से हमेशा क्लास कमो कर होगी एंड आप पे आईडी से भी बना सकते हैं पेराग्राफ बनाते हैं यह पराग्राफ करते हैं इस इस है ओके हम आईडि देते हैं इक वस्टो आईडि का नाम आएगा जो भी आप रखना चाहें पर इंस्टन्स आसे आईडि यह हमेशाँ कॉल होगी है ज्री ओके पर यह हमारा सेलेक्टर है ओके आईडी हमेशा हैज से कॉल होगी है बेसिक स्ट्रॉक्चर है हमारा दो ब्रैसिस जरूर आएंगी एंड हम कलर प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं वैल्यू रखते हैं इसके ग्रेन एंड टेक्स्ट लाइन सेंटर कर देते हैं आप देख सकते हैं कि आपका पराग्राफ बन चुका है जो गिरिन है और अलाइन उसकी सेंटर है आईडी हमेशा यूनिक लिए होती है जब भी आप काम करें तो आईडी हमेशा एक ही बनेगी आपके पूरे कॉंटेंट में आप क्लासि हो फार इंस्टन्स अगर आपको हैडिंग चाहिए और हैडिंग आपकी ओरेंज ही हो तो आप सिंप्ली एच वन हैच वन का टेक स्टार्ट करेंगे एच वन का क्लोस करेंगे टेक एडिस इस सेकेंड हैडिंग सिरफ उसको आप किलास देंगे एडिंग के तो है वह स्टार्इलिंग खुद बाखुद आपकी खर देगा ठीक ये था हमारा सेलेक्टर ने इसमेक लेकम पर गशार की जिकले क्लासिस से selector कैसे बनाते हैं and id से कैसे बनाते हैं element से बनाते हैं और भी तरीके हैं selector बनाने के आप खुद explore कीजिएगा मुझे subscribe करना न बूलेगा thank you for watching खुदा आफिज